गाइज अगर आप सीखना चाहते हैं कि अपने विंडोज़ laptop या pc में Hard Drive का Partition कैसे करते हैं, वो भी बिना विंडोज़ को फॉर्मेट करे, तो गाइस आप बहुत सही वीडियो देख रहे हैं। मैं आपको बहुत ही आसानी से इस वीडियो में सिखाऊंगा पूरी प्रोसेस को। सो हाय गाइस, मेरा नाम है अपूर्व और आप देख रहे हैं online tech study YouTube channel. चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। गाइस जब भी आप एक नया laptop या pc खरीद कर लाते हैं, मैं बात कर रहा हूँ स्पेशली प्री इंस्टॉल विंडोज़ वाले laptop pc की, तो उसमें स्टोरेज ड्राइव बिना Partition के ही आती है। आप बिना Partition के सो यूज कर सकते हैं, लेकिन Partition करने के अपने अलग ही फ़ायदे हैं और ये क्यों ज़रूरी है, इसके क्या बेनिफिट्स मैं आगे आपको वीडियो में बताऊंगा। फिलहाल मैं आपको सिखाऊंगा कि Hard Drive का Partition कैसे करते हैं। तो चलिए चलते हैं अपने computer स्क्रीन की ओर। ओके गाइस, तो यहाँ पर आप देख सकते हैं ये प्री इंस्टॉल विंडोज़ laptop है और इसमें पाँच सौ बारह जी बी की एस एस डी लगी हुई है, जिसमें चार सौ पचहत्तर जी बी यूजेबल स्पेस है और ये बिना किसी Partition के दी गई है और इसी पर हमारा जो विंडोज़ है वो भी इंस्टॉल है। तो Partition करने के लिए सबसे पहले आपको दिस pc पर राइट क्लिक करके मैनेज पर क्लिक करना है और इसके बाद यहाँ पर disk management पर क्लिक कर दीजिए और आप Partition वाली विंडो पर पहुँच जाएंगे। या फिर आप सिंपल सर्च बॉक्स में disk management टाइप करके सर्च करते हैं तो भी आप डायरेक्टली disk management में पहुँच जाएंगे। तो अब सीखते हैं कि हमें Partition कैसे बनाना है। तो ध्यान से समझिएगा, सबसे पहले जिस वॉल्यूम से हमें नया Partition बनाना है उस पर राइट क्लिक करेंगे। ठीक है, मेरे पास एक ही वॉल्यूम है, इस पर राइट क्लिक करना है और आपको एक ऑप्शन दिखेगा श्रिंक वॉल्यूम, सिंपल इस पर क्लिक कर दीजिए। कुछ सेकंड लेगा और एक विंडो खुलकर आती है। यहाँ पर enter the amount of space to shrink in MB में जितने स्पेस का Partition बनाना है उस साइज को एंटर कर दीजिए। तो इसके लिए मैं आपको थोड़ा समझाना चाहूँगा, जैसे कि मुझे चाहिए दो सौ बीस जी बी का Partition, ठीक है, तो मैं क्या करूँगा, इसको एम बी में कन्वर्ट करूँगा। इसके लिए मैं आपको दो सौ बीस को एक हज़ार चौबीस से गुणा करके दिखाता हूँ। जो भी साइज आएगा उसको हमें एंटर करना होगा। तो यहाँ पर ये वैल्यू आपको एकदम सही पुट करनी है। यहाँ पर देखिए बाईस बावन अस्सी, ठीक है, ये एम बी में है, इसको यहाँ पर सिंपल एंटर कर दीजिए और इसके बाद श्रिंक पर क्लिक कर दीजिए। अब यहाँ पर दो सौ बीस जी बी का Partition बन गया है, लेकिन ये अभी अनअलोकेटेड स्पेस है। यहाँ पर देखिए ब्लैक ब्लैक लाइन दिख रही है, तो इसे अलोकेटेड करना होगा, क्योंकि जब तक आप इसे अलोकेटेड नहीं करेंगे तब तक ये आपका माई pc में, अ, ये स्पेस नहीं दिखाएगा। यहाँ पर देखिए अभी दिख नहीं रहा है आपका, ठीक है, तो इसे अलोकेटेड अभी करना पड़ेगा। इसके लिए सिंपल आप राइट क्लिक कीजिए और यहाँ पर न्यू सिंपल वॉल्यूम पर क्लिक कर दीजिए। यहाँ पर आपको कुछ नहीं करना है, नेक्स्ट नेक्स्ट करना है। आप यहाँ पर वॉल्यूम के लिए, अ, कोई ड्राइव लेटर असाइन कर सकते हैं या फिर आप नेक्स्ट करके आगे बढ़ सकते हैं। यहाँ पर वॉल्यूम ले-, लेवल में आप इसका, अ, नाम भी बदल सकते हैं, लेकिन वो हम बाद में भी कर सकते हैं, इसलिए हम यहाँ पर नेक्स्ट करेंगे और नेक्स्ट करके फिनिश कर देंगे। अब आपका नया Partition बन चुका है और अब ये Partition आपका माई pc में भी शो होगा। ओके, तो इस तरीके से Partition create करते हैं। अगर समझ में नहीं आया तो थोड़ा वीडियो फिर से रिप्ले करेंगे तो आप अच्छे से समझ जाएंगे। Partition create करना बेहद आसान है। ओके, तो ये था Partition बनाने का पूरा प्रोसेस जो कि मैंने बहुत ही इजीली आपको समझाने का प्रयास किया। अब हम आपको बताएंगे Partition क्यों करना चाहिए। तो एक बात बहुत सीधी है, बिना Partition के हम विंडोज़ में हार्ड ड्राइव्स वगैरह को यूज़ कर सकते हैं, लेकिन अगर विंडोज़ करप्ट या क्रैश होती है तो स्टोरेज ड्राइव पर जितना भी डाटा होगा वो मिट जाएगा। या नॉर्मली बिना backup के विंडोज़ फॉर्मेट करते हैं तो पूरी Hard Drive का डाटा इरेज हो जाता है। लेकिन अगर आप Partition create कर लेते हैं तो computer हर Partition को इंडिविजुअली अलग-अलग ट्रीट करता है और विंडोज़ अगर करप्ट हो जाती है या आप उसे फॉर्मेट करते हैं तो पार्टिकुलरली उसी Partition का डाटा इरेज होगा जिसमें आपका सिस्टम इंस्टॉल होगा। तो Partition होने पर डाटा को सेफ रखना और मैनेज करना काफ़ी आसान होता है। सो गाइस, I hope आपको ये वीडियो, ये प्रोसेस समझ में आ गई होगी, पसंद आई होगी। प्लीज़ लाइक एंड शेयर करके हमारा उत्साह बढ़ाइए और अगर आपका कुछ कमेंट या सुझाव हो तो प्लीज़ कमेंट करके हमें ज़रूर बताइए। जाते जाते आपसे एक यही रिक्वेस्ट करूंगा कि अगर आपको हमारी वीडियोस पसंद आती है या फिर ऐसे ही इंटरेस्टिंग एंड ज़बरदस्त वीडियो देखने के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए, बेल आइकन भी ऑन कीजिए। मिलेंगे अगले एक नई प्रॉब्लम के सोल्यूशन के साथ, तब तक के लिए गुड बाय, जय हिंद।